Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number ten, the cost of levelling and turfing a square lawn at rupees two point five zero per metre square is rupees one thirteen thousand three hundred twenty two point five zero. Find the cost of fencing it at rupees five per metre. तो कह रहा है कि एक square field है, ठीक है, और इसको लेवल किया जा रहा है, मतलब कि इसके फील्ड को बराबर किया जा रहा है, ठीक है, लेवलिंग किया जा रहा है, ठीक है। एंड turfing, turfing का मतलब होता है कि इसके ऊपर एक घास की लेयर बनाई जा रही है, मतलब बिछाई जा रही है। तो घास की लेयर मतलब क्या, मतलब ग्रास का होता है ना टर्फ, उसको क्या करते हैं, बिछा देते हैं कहीं पर और पानी दे देते हैं, तो क्या होता है कि घास वहाँ जम जाती है। तो ठीक वैसे ही यहाँ पे लान पर क्या किया जाता है, लान मतलब क्या होता है, घास का मैदान। तो एक्चुअली हम यहाँ पर ग्रास का लगा रहे हैं, छोटे छोटे वही पौधे कह सकते हैं। तो turfing करने का जो टोटल जो कॉस्ट है वो दे दिया है कि rupees thirteen thousand three hundred twenty two point five zero, इतना टोटल कॉस्ट है वहाँ पे turfing करने का और लेवलिंग करने का। लेकिन उसका रेट क्या है वो दे दिया है यहाँ पर। तो रेट दिया है पर मीटर स्क्वायर का, मतलब इसके एरिया का, माने कि वन मीटर स्क्वायर एरिया को यदि हम टर्फ कर रहे हैं यहाँ पर तो लग रहा है two point five zero rupees, मतलब ढाई रुपीज़ लग रहा है, two point five zero rupees, ठीक है। तो इसका मतलब कि two metre two metre square करेंगे तो क्या लगेगा, इतना करने के लिए कितना लगेगा, इसी का दोगुना लगेगा, मतलब फाइव रुपीज़ लग जाएगा। तो इसी तरीके से जो है पूरा turfing जो है की जा रही है इस पूरे लॉन में। तो हमें क्या करना है, निकालना क्या है, find the cost of fencing it. अब इसे जो है फेंस करना है, इस लॉन को चारों तरफ से क्या करना है, एक फेंस लगानी है। तो फेंस लगाने के लिए कितना कॉस्ट होगा ये पूछा है। Cost of fencing it at rupees five per metre. तो एक मीटर का फेंसिंग करने पर यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए एक मीटर है, तो यहाँ से यहाँ तक फेंस करने पर मिल रहा लग रहा है कॉस्ट फाइव रुपीज़। तो पूछ रहा है कि पूरा टोटल कॉस्ट कितना लगेगा टोटल फेंसिंग करने का। तो यहाँ पर करेंगे क्या कि हमें कुछ नहीं पता इसका मीटर में कि कितना ये लेंथ है, कितना इसका ब्रेथ है, जो भी मतलब लॉन के बारे में कुछ नहीं पता हमें। हमें करना क्या पड़ेगा कि यहाँ पर दिया हुआ है रेट, ये रेट दिया हुआ है, इसको बोलते हैं रेट, मतलब कि पर मीटर स्क्वायर या पर समथिंग दिया रहता है, पर जहाँ भी यूज किया रहेगा समझिए कि वो क्या है, रेट है। और जो यहाँ पर दिया है रुपीज़ में वो कॉस्ट दिया है, टोटल टोटल कॉस्ट दिया है कितना, लेवलिंग का और turfing करने का। इसका मतलब कि हम इसकी एरिया निकाल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एरिया के रिस्पेक्ट में ही यहाँ पर रेट दिया हुआ है। तो आप हमेशा देखिएगा कि रेट में पर मीटर स्क्वायर है या पर मीटर है या फिर मतलब क्या है, पर के आगे क्या लगा हुआ है। तो पर के आगे जो भी लगा रहेगा वही चीज़ निकल जाएगी यदि हम टोटल कॉस्ट में रेट से डिवाइड कर दें तो। मतलब कि मीटर स्क्वायर दिया हुआ है तो एरिया निकल जाएगा इसका। यदि पर मीटर केवल दिया रहता तो इसका मतलब कि इसका बाउंड्री का लेंथ निकल जाता, ठीक है। तो खैर इसका लेवलिंग और turfing करना है, तो लेवलिंग और turfing किसकी की जाती है, एरिया की तो की जाती है ना, इसीलिए यहाँ पर डिवाइड करने पर क्या मिलेगा, एरिया मिलेगा इसका। तो टोटल लॉन की जो है एरिया निकाल लीजिए पहले, और एरिया निकालने के बाद हम इसका लेंथ निकाल सकते हैं, क्योंकि हम एरिया का फॉर्मूला लगा देंगे ए स्क्वायर, मतलब साइड का स्क्वायर, और साइड का स्क्वायर बराबर हो जाएगा एरिया ऑफ this lawn, जो कि हम निकाल लेंगे यहाँ पर कॉस्ट अपन रेट से, और जब वो निकल जाएगा उसके आगे हम सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए आपको दिखाते हैं कैसे करेंगे एक्चुअली। तो हम पहले यहाँ पर क्या करेंगे, एरिया निकालेंगे इस पूरे लॉन का सॉल्यूशन। तो यहाँ पर दिया है total cost, total cost of levelling, total cost of levelling and turfing equal to दिया हुआ है thirteen thousand three hundred twenty two point five zero rupees. Okay, और रेट ऑफ turfing कितना है, rate of levelling and turfing equal to दिया हुआ है two point five zero rupees per metre square. यहाँ पर दिया हुआ मीटर स्क्वायर, इसीलिए इसको डिवाइड करने पर हमें क्या मिलेगा, टोटल एरिया मिल जाएगी। तो area of the lawn, area of area of the lawn equal to हो जाएगा total cost upon rate, means cost of levelling and turfing upon rate of levelling and turfing equal to क्या आएगा, देखिए one thirteen thousand thirteen thousand two hundred thirteen thousand three hundred और twenty two point five zero में डिवाइड करना पड़ेगा टू पॉइंट फाइव जीरो से। ओके, अब यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो मिल जाएगा हमें मीटर स्क्वायर में एरिया, तो इतना मीटर स्क्वायर मिलेगा हमें। तो डिवाइड कर लेते हैं। तो हमें पहले डेसिमल हटा देना चाहिए, डेसिमल हटाएंगे तो दोनों तरफ न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो one three three two two five zero मिल जाएगा, होल अपान यहाँ मिल जाएगा टू फाइव जीरो, तो जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा, तो फाइव से पहले कटाइए, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, और यहाँ कटेगा तो फाइव टू जा टेन और थ्री बचेगा थर्टी थ्री हो जाएगा, फाइव सिक्स जा थर्टी एंड थर्टी टू हो जाएगा, फाइव सिक्स जा थर्टी, फिर ट्वेंटी टू हो जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ फिर से कटेगा फाइव वन जा फाइव, तो फाइव से कटेगा तो मिलेगा हमें फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और मिलेगा हमें वन सिक्सटीन हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और वन बचा फोर्टीन हो जाएगा, फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन एंड फोर्टी फाइव हो गया, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, मीन्स इतना मिल जाएगा five thousand three hundred twenty nine. तो हमें मिल गया इसकी area five thousand three hundred twenty nine metre square. तो यदि इसकी एरिया निकल गई तो हम इसका अब साइड निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं, सो हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि साइड स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, एरिया, और एरिया आपको मिल गया यहाँ पर five thousand three hundred twenty nine. तो यहाँ पर हम साइड इक्वल टू निकाल सकते हैं। बोथ साइड्स में क्या कर लेंगे, स्क्वायर रूट ले लेंगे, तो हमारे यहाँ निकल जाएगा square root of five thousand three hundred twenty nine. अब यहाँ पर कितना आएगा, तो इसके लिए क्या करेंगे हम हम five thousand three hundred twenty nine का निकाल लेंगे डिवीजन मेथड से, लॉन्ग डिवीजन मेथड से। तो यहाँ पर जाएगा फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री में पहले पहले जाएगा सेवन से, तो प्लस सेवन, सेवन सेवन जाए फोर्टी नाइन, कितना बचेगा तो वन फोर बचेगा, फोर हंड्रेड ट्वेंटी नाइन ही आ जाएगा और ये हो जाएगा फोर्टीन। तो अब जाएगा ये पहली बार सेवन से गया था, अब जाएगा थ्री से, तो थ्री से ले जाइए यहाँ पर, थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व का two one carry over and three one जा थ्री वन फोर, कैंसिल out हो गया। यहाँ मतलब सेवेंटी थ्री हो जाएगा, ठीक है, सेवेंटी थ्री हो गया। अब सेवेंटी थ्री यहीं पर आ गया हमारा आंसर, ठीक है। तो साइड बराबर आ गया सेवेंटी थ्री, तो ये लेंथ आ गई हमारी सेवेंटी थ्री, ये टोटल लेंथ है ना। तो हमें करना क्या है, हमें क्या फाइंड करना है ये समझिए, ध्यान दीजिए। कर रहा है कि find the cost of fencing, हमें कॉस्ट ऑफ फेंसिंग निकालना है। फेंस कहाँ पे करते हैं बताइए? फेंस करते हैं हम फील्ड के चारों तरफ, माने फील्ड की जो बाउंड्री होती है वहां पर फेंसिंग की जाती है। ये फेंसिंग फेंसिंग जो किया जाएगा वो पूरा कंप्लीटली इधर भी किया जाएगा, इधर भी किया जाएगा, मतलब कि चारों साइड्स में किया जाएगा, ठीक है। तो चारों साइड्स का लेंथ निकालना पड़ेगा और लेंथ में यदि हम मल्टीप्लाई करते हैं फाइव से तो निकल जाएगा कितना टोटल कॉस्ट लगेगा, ठीक है। तो हम निकालेंगे पहले बाउंड्री, लेंथ ऑफ बाउंड्री। तो length of boundary equal to हो जाएगा फोर टाइम्स इंटू साइड, क्योंकि ये होता है पेरीमीटर के बराबर है ना। जो लेंथ ऑफ बाउंड्री क्या होगा, फोर इंटू साइड, पेरीमीटर होता है, पेरीमीटर ऑफ the square, तो फोर इंटू करना पड़ेगा सेवेंटी थ्री, मल्टीप्लाई करेंगे मिलेगा फोर थ्री जा twelve, one carry over, four seven जा twenty eight and one twenty nine, means two hundred ninety two, sorry two hundred ninety two क्या मिल जाएगा इतना मीटर। ये आपको मिल गया लेंथ ऑफ बाउंड्री। अब निकालना हमें है कॉस्ट ऑफ फेंसिंग, तो सो यहाँ निकाल सकते हैं अब कॉस्ट ऑफ फेंसिंग।
तो cost of fencing equal to होता है rate into length of boundary. Okay, तो यहाँ पर रेट कितना दिया हुआ है, रेट दिया हुआ है five per metre, rupees five per metre, five rupees per metre दिया हुआ है, इंटू लेंथ ऑफ बाउंड्री कितना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है two hundred ninety two metre. तो देखिए मीटर और मीटर जो है कैंसिल हो जाएगा और फाइव से मल्टीप्लाई होगा और ये निकल जाएगा रुपीज़ में आंसर आपका। तो फाइव टू जा टेन का zero one carry over and five nine जा forty five and one forty six का six, four carry over and five two जा टेन वन फोर्टीन, तो one thousand four hundred sixty rupees होगा, जो यही होगा आपका कॉस्ट ऑफ क्या, फेंसिंग। तो लिख देंगे आप लास्ट में कि hence cost of fencing is one thousand four hundred sixty rupees. देखिए यहाँ पर कैसे निकला है, पहले आपने एरिया निकाला, इसका एरिया से आपने साइड निकाला, साइड निकालने के बाद पेरीमीटर निकाला और पेरीमीटर को मल्टीप्लाई कर दिया रेट में, तो हमारा आंसर आ गया। Okay, thank you so much for watching, bye.